Hello everyone, I am Ramesh Nishad and I welcome you all on behalf of Abhipsa and Abhipsa team. और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम देखने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स जो कि अक्सर एग्जाम में आते रहते हैं और 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आज के इस वीडियो लेक्चर में देखेंगे। और ये ऐसे क्वेश्चंस है जो कि हर साल आते रहते हैं। और ये किस तरह से आते हैं, तो ये जो आते हैं ये फ्लेमिंगो बुक से आते हैं और जिसमें से चार नंबर के आपके प्रोज सेक्शन से और चार नंबर के आपके पोएट्री सेक्शन से आते हैं। यानी कि आज मैं आपको आठ नंबर की तैयारी कराने वाला हूं। और ये जो क्वेश्चंस है जिनको मैं आपको बताने वाला हूं, ये क्वेश्चंस अक्सर एग्जाम में आए हुए हैं और हो सकता है कि आने वाले एग्जाम में भी आए, तो इसके लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो जाइए। ये जो क्वेश्चंस आते हैं इससे पहले एक पैसेज होता है और ये जो पैसेज होता है उसको रीड करना होता है। आपको यदि समरी पता है, आप यदि अच्छे से जानते हैं समरी को, तो आपको पैसेज को पढ़ करके अपने टाइम वेस्ट करने की जरूरत नहीं है। आप डायरेक्ट जो है क्वेश्चन के आंसर दे सकते हैं। वैसे ही पोएट्री के आपके चार नंबर के आएंगे तो पोएट्री भी आपको दिया रहेगा, पोएट्री का कोई पार्ट दिया रहेगा और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस दिए रहेंगे चार नंबर के पोएट्री से और चार नंबर के आपके प्रोज से। तो पोएट्री को, को भी आपको पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है। आप डायरेक्ट, यदि आपको पोएट्री के बारे में पता है तो आप डायरेक्ट क्वेश्चंस के आंसर्स दे सकते हैं। ठीक है, तो बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं हमारा ये वीडियो। तो हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है, देयर वाज ब्लैंक रिवर। तो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो रिवर थी, नदी थी, वो कौन सी नदी थी डीप वाटर में। तो ऑप्शन ए दिया है गंगा, ऑप्शन बी दिया है यमुना, ऑप्शन सी दिया है नील एंड ऑप्शन डी दिया है याकिमा। सो कौन सी नदी थी डीप वाटर में? तो डीप वाटर जो लेसन है उसमें हमने देखा था याकिमा रिवर। तो option D will be the correct answer. Now let's see the next question. Next question है the pool was at the blank. Option A दिया है एमबीबीएस, ऑप्शन बी दिया है वाईएमसीए एंड ऑप्शन सी दिया है एनसीसी एंड ऑप्शन डी दिया है NSS. So which will be the correct answer? जो पुल था वो कहाँ पे था? तो पुल था वाईएमसीए। तो YMCA, option B will be the correct answer. Now let's see the next question. Our next question is the narrator went to the pool with. जो नरेटर है वो पूल गए थे, किसके साथ गए हुए थे, किसको लेकर के वो गए हुए थे? सो ऑप्शन ए दिया है a pair of water wings, option B दिया है a pair of socks and option C a pair of shoes and option D a pair of gloves. तो वो क्या लेकर के गए हुए थे? तो वो A pair of water wings को लेकर के गए हुए थे। वाटर विंग्स वो होता है जिसको लगाने के बाद तैरने में आसानी होती है। Okay, now let's see the next question. The narrator's father took him to the beach in. Narrator के जो फादर है वो उन्हें बीच पे लेकर के गए हुए थे। कहाँ के बीच पे लेकर गए हुए थे? Option A is Goa, option B is Texas, option C is Los Angeles and option D is California. So कहाँ लेकर के गए हुए थे उनके जो फादर है वो बचपन में, तो वो लेकर के गए हुए थे कैलिफोर्निया में, यानी option D will be the correct answer. Now let's see the next question. Our next question is the man who stopped at the temple prayed for. एक स्टोरी है, उस स्टोरी में एक व्यक्ति है वो क्या करता है, टेम-, टेम्पल में प्रे करने के लिए वो क्या करता है, किस चीज के लिए वो प्रे करता है और उसके बाद उसकी जो कामना है वो पूरी हो जाती है। तो वो क्या करता है, ऑप्शन ए दिया है अ पेयर ऑफ शर्ट्स के लिए, ऑप्शन बी दिया है a pair of socks, option C दिया है a pair of shoes and option D दिया है a pair of gloves. So which will be the correct answer? तो वो किसके लिए प्रेयर करता है, अ पेयर ऑफ शूज। ठीक है, तो option C will be the correct answer. Now let's see the next question. In the backyard of the temple there were blank plastic chairs. Backyard of the temple, temple के जो पीछे है बैकयार्ड है, वहां पे क्या था, देयर वर प्लास्टिक चेयर्स, और जो प्लास्टिक चेयर्स थे वो उसका जो रंग था वो कैसा था। Option A is black and white, option B black and red, option C red and white and option D white and green. तो कैसा था, तो वो था रेड एंड व्हाइट, यानी option C will be the correct answer. Now let's see the next question. Blank in my neighbourhood remain shoeless. तो यहाँ पे जो पोएटेस है वो बताती है कि जो, जो लड़के, जो लड़के थे वो शूजलेस थे, उनके नेबरहुड, उनके जो पड़ोसी बच्चे थे वो, अ, हमेशा ही क्या थे, उनके पास शूज नहीं थे, जूते नहीं थे, पहनने के लिए कुछ भी नहीं थे। तो वो जो लड़के थे वो कौन थे, उनके जो पड़ोसी थे, नेबर थे, वो कौन थे? तो ऑप्शन ए दिया है शू मेकर, ऑप्शन बी दिया है हॉकर्स, ऑप्शन सी दिया है पोर्टर एंड ऑप्शन डी दिया है रैक पिकर्स। तो कौन थे वो? तो वो थे rag pickers. Rag pickers and option D will be the correct answer. Rag pickers means rag picking का काम करने वाला। इट मीन्स जैसे कूड़े कचरे हैं उनमें से कई कई चीजें हैं, जैसे सिक्का हो गया, लोहा है या तांबा है, टीन है, इन सारी चीजों को वो कर क्या करते हैं, वो कूड़े कचरे से बीनते हैं और बीनने के बाद उन्हीं चीजों को वो बेच करके अपना जीवन यापन करते हैं। तो वो होता है रैग पिकर्स। वो जो लोग होते हैं उनको कहते हैं रैग पिकर्स एंड उनका जो काम होता है वो होता है rag picking. Okay, now let's see the next question. और next question is I see that our teacher had on his beautiful. <clears throat> जो टीचर है मिस्टर हेमल की बात हो रही है, एम हेमल की बात हो रही है, वो अपने सुंदर क्या पहने हुए थे?
ऑप्शन ए दिया है red, red coat, option B है, अ, ग्रीन कोट, ऑप्शन सी है ब्लू कोट, ऑप्शन डी है येलो कोट। तो कौन से कलर का कोट पहने हुए थे? जब लिटिल फ्रेंच जो है जब स्कूल में जाता है तब वो क्या देखता है? तो वो देखता है कि उसके जो टीचर है वो हरे कलर के यानी ग्रीन कोट पहने हुए थे और कैप लगाए हुए थे। Now let's see the next question. Blank were sitting quietly on the back benches. जो बैक बेंचेस है, पीछे के जो बेंच है, उसमें कौन बैठे हुए थे? ऑप्शन ए दिया है विलेज पीपल, ऑप्शन बी दिया है स्टूडेंट्स, ऑप्शन सी दिया है school teachers and option D दिया है प्रिंसिपल्स। तो कौन बैठे हुए थे बैक बेंचेस में? तो वो बैठे हुए थे विलेज पीपल, यानी option A will be the correct answer. जो भी चीजें मैं आपको बता रहा हूँ, जो भी चीजें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, उन चीजों को आप क्या करिए, इमेजिन करिए, माइंड में इमेजिन करिए, क्योंकि जो चीजें हम माइंड में इमेजिन करते हैं ना, तो वो चीजें हमारे माइंड में अच्छे से छप जाता है, हम उसे भूलते नहीं हैं। तो ऐसा करिए कि आप जो भी चीजें आप पढ़ रहे हो, जो भी आप सीख रहे हो, उन चीजों को आप अपने माइंड में इमेजिन करिए, क्योंकि ये चीजें आपके एग्जाम में काम आए। एग्जाम में यदि आप भूल भी गए तो भी आप इमेजिन करके उन चीजों को फिर से रिकॉल कर सकते हैं। तो इमेजिनेशन में बहुत शक्ति होती है, आप इमेजिन करिए और बहुत अच्छे से और बड़े इंटरेस्ट के साथ पढ़िए, ठीक है। Now let's see the next question. और next question is M Hamel was teaching blank language. Mister M Hamel कौन सी भाषा पढ़ाते थे? तो वो कौन सी भाषा पढ़ा रहे थे? Option A is English, option B is Hindi and option C is French and option D is Russian. So which will be the correct answer? Option C is the correct answer, यानी फ्रेंच, वो फ्रेंच भाषा के टीचर थे। Okay, now let's see the next question. Berlin has order to teach only. Berlin से आदेश आया था कि कौन सी भाषा पढ़ाई जाएगी? So option A is Russian, option B is Hindi, option C is English and option D is German. तो कौन सी भाषा? तो वो थी जर्मन भाषा, जर्मनी भाषा। ओके, सो बर्लिन से ये आदेश आया था कि अल्सेस और लॉरेन के जितने भी स्कूल्स हैं उन स्कूल्स में फ्रेंच लैंग्वेज की जगह कौन सी भाषा पढ़ाई जाएगी? जर्मन भाषा। Okay, now let's see the next question. The children's faces look like, जो बच्चों के जो चेहरे हैं वो कैसे दिखाई देते हैं? Option A is rootless, uh, vegetables, option B is rootless fruits and option C is rootless weeds and option D is rootless stems. तो वो कैसे दिखाई देते हैं? तो वो रूटलेस वीड्स की तरह, यानी बिना जड़ के खरपतवार की तरह, बिना जड़ के खरपतवार की तरह। Okay, now let's see the next question. Our next question is the paper swimming boy has, जो पेपर स्विमिंग बॉय है, जो पेपर के जैसे एकदम पतले बॉयज है, उनके पास क्या है? तो option A is red size, option B is dog size, option C is cat size and option D is bird size. So which will be the correct answer? So option A will be the correct answer, यानी रेड साइज। उनके पास क्या थे? चूहे के जैसे आंखें, चूहे की आंखें।
Okay, now let's see the next question. The boys eyes live in a dream of blank game. जो बॉयज है, लड़के हैं, उनकी आँखों में, उनके आँखों में किनका सपना है, किनके गेम का सपना है, किसके खेल का सपना है? तो ऑप्शन ए है फ्रॉग्स, ऑप्शन बी है मंकीज, ऑप्शन सी है पीकॉक्स एंड ऑप्शन डी है स्क्विरल्स। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन डी स्क्विरल्स, गिलहरी। Okay, now let's see the next question. Awarding the world its world. इनका जो वर्ल्ड है, इनकी जो दुनिया है, वो कैसा है, कैसा अवार्ड है? तो option A is open handed book, option B is open handed map and option C is open handed gloves and option D is open handed monuments. So which will be the correct answer? So open handed map, यानी option B is the correct answer. <clears throat> Now let's see the next question. Lives that slowly turn in their cramped holes from fog to endless. इनकी जो दुनिया है, इनकी जो लाइफ है, जिंदगियां हैं, जो बच्चे जो झुग्गी बस्तियों में बसेरा करते हैं, रहते हैं, उनकी जो लाइफ है वो शर्मीले तौर से एक फॉग में, यानी कोहरे में, उनकी जो लाइफ है कोहरे की भांति कैसे है, एंडलेस है। तो एंडलेस किसके साथ, एंडलेस डेज है, यानी ऑप्शन ए दिया है डे, ऑप्शन बी दिया है नाइट एंड ऑप्शन सी दिया है मॉर्निंग एंड ऑप्शन डी दिया है इवनिंग। तो एंडलेस कभी भी समाप्त ना होने वाली क्या है, रातें हैं, यानी option B night, endless night है। उनकी जो लाइफ है, उनकी लाइफ में ढेर सारी प्रॉब्लम्स है और उनकी लाइफ उस कोहरे की भांति है जिसमें कुछ भी दिखाई नहीं देता। उनका भविष्य, उनका भविष्य एक कोहरे की तरह है जिसमें उनका भविष्य दिखाई ही नहीं देता है। Now let's see the next question. The mended glass look like bottle beads on. जो मेंडेड ग्लास है, यानी जो पिघले हुए जो ग्लास है, वो कैसे दिखाई देते हैं? बॉटल बीट्स की तरह। किस पर दिखाई देते हैं? तो ऑन ऑप्शन ए दिया है स्टोन्स, ऑप्शन बी दिया है लॉग, ऑप्शन सी दिया है मेटल एंड ऑप्शन डी दिया है marble. So which will be the correct answer? So option A यानी स्टोन्स। स्टोन्स पे वो जो, जो पिघले हुए जो कांच है वो कैसे दिखाई देते हैं? बॉटल बीट्स की तरह, कांच के टुकड़े की तरह, बोतल के टुकड़े की तरह। Now let's see the next question. Our next question is the windows that shut upon their lives like. खिड़कियाँ जो बंद हो जाते हैं उनकी लाइफ में, जैसे किसके जैसे? तो ऑप्शन ए दिया है कोकोनट, ऑप्शन बी दिया है स्ट्रीम्स, स्ट्रीम एंड ऑप्शन सी दिया है कैटाकॉम्स एंड ऑप्शन डी दिया है river. So which will be the correct answer? So option C will be the correct answer. It means catacombs. तब उनके जो कब्र है, कब्रों के तहखानों की तरह उनके जो विंडोज है वो बंद हो जाते हैं उनके लाइफ पे, जैसे कैटाकॉम्स, यानी option C will be the correct answer. Now let's see the next next question. Children run naked into books the blank leaves open.
सो यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो बच्चे हैं वो बिना वस्त्र के दौड़ते हैं बुक की तरफ और उनकी जो लीव्स है, पत्तियां हैं, ओपन है, कौन से कलर के हैं? तो ऑप्शन ए दिया है green and yellow, option B दिया है black and green, option C दिया है white and black and option D दिया है white and green. So which will be the correct answer? So option D is the correct answer, white and green, book and leaves. Okay, book white and green leaves. Now let's see the next question. Our next question is in blank was my parent home. यहाँ पे जो कविता है वो कहती है my mother is at 66, यानी माय मदर एट 66। इस लेसन में, इस पोएम में, इस पोएट्री में जो कवित्री है वो कहती है blank in blank was my parents home, यानी कवित्री की जो पेरेंट uh, का घर है वो कहाँ पे है? तो ऑप्शन ए दिया है चेन्नई, ऑप्शन बी दिया है मुंबई, ऑप्शन सी दिया है कोचीन एंड ऑप्शन डी दिया है भोपाल। सो, कहाँ पे है उनका पेरेंट्स होम? तो उनका जो पेरेंट्स होम है वो है चेन्नई, यानी option A is the correct answer. And Cochin के लिए वो रवाना होती है अपनी माँ के साथ। ओके, तो ये हो गया, यहाँ के लिए वो रवाना होती है, लेकिन उनका पेरेंट का होम कहाँ है? चेन्नई में है। सो, इस तरह से हमने 20 इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज कंप्लीट कर लिए हैं। आई होप कि ये आप, ये वीडियो लेक्चर आपको काफ़ी अच्छे से पसंद आया होगा, आपको ये सारी चीज़ें समझ में आया होगा। आप चीज़ों को बहुत अच्छे से समझिए, अच्छे से पढ़िए ताकि आपके पूरे के पूरे नंबर आए। बाकी क्वेश्चंस हम नेक्स्ट पार्ट में कराएंगे, तब तक के लिए आप जो है अच्छे से प्रिपेयर करिए। और हाँ, अपना जो कॉन्फिडेंस लेवल है उस कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंस लेवल को आप बना करके रखिए। कभी भी अपने आप को किसी से कम मत आंकिए, हमेशा पढ़ाई करते रहिए, बहुत अच्छे से पढ़ाई करते रहिए। और मोबाइल में जो फालतू की चीज़ें हैं, जो गेम वगैरह है, इन सारी चीज़ों को कुछ समय के लिए अवॉइड करिए। कुछ समय के लिए आप उन चीज़ों से दूर रहिए जो आपके काम के नहीं हैं। ऐसी चीज़ों को आप देखिए, ऐसे वीडियोस को देखिए जो आपके लिए नॉलेजेबल हो, जिसके वजह से आप ज़्यादा से ज़्यादा नंबर लेकर के आए। सो, इसलिए आप हमारे वीडियो को देखते रहिए, हमारे वीडियो को लाइक करिए, सब चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को आप शेयर करिए ताकि आपके जो दोस्त हैं वो भी आपके जैसे अच्छे से अच्छे नंबर लेकर के आए। मैं मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।